हेलो दोस्तों, iTi Technical Course में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अभी स्टूडेंट का उन्नीस इक्कीस स्टूडेंट हो या बीस बाईस के स्टूडेंट हो, सभी का रिजल्ट आया हुआ है। सभी स्टूडेंटों का कमेंट है कि हमारे रिजल्ट में आया हुआ है तो जो मार्कशीट होती है कैसे डाउनलोड करना है, मार्कशीट के साथ साथ सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करना है, कैसे काउंसलेटेड मार्कशीट डाउनलोड करना है, सारी इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा। लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखते रहना, आप लोग को कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा फिर अप्रेंटिसशिप का रजिस्ट्रेशन कैसे करना वो भी बता दिया गया है। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, N C B T M I S portal को खोलना है। जैसे N C B T M I S portal को खोलूँ खोलेंगे तो ट्रेनिंग आएगा, ट्रेनिंग वेरिफिकेशन प्रोफाइल है वहाँ पे। ट्रेनिंग प्रोफाइल को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका एक पेज ओपन होगा, न्यू पेज। यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोफाइल में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, गार्डन्स नेम यानी father's name, date of birth और इंटर कैप्चा करना है, फिर जाके सबमिट करना है फाइनली। तो ये सारी चीज़ आपको अच्छे से भरना है, सही जानकारी से भरना है। जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे सबमिट करोगे कंप्लीट जानकारी भरने के बाद, तो एक नया पेज ओपन होगा। उस नए पेज में आपको यही देखने को मिलेगा कि आपके प्रोफाइल खुलेगी। अब यहाँ पे मैं अब सबमिट करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे मैं सबमिट में क्लिक किया हूँ तो थोड़ी सी रेफरेंस लेगा, थोड़ी सी वेट करना पड़ेगा आपको। और यहाँ पे आपका खुल गया प्रोफाइल, ट्रेनिंग नेम दिखा रहा है और एडमिशन डेट है 21 अक्टूबर 2019 का है, अगस्त यानी कि 19-21 के स्टूडेंट की प्रोफाइल है। तो यहाँ पे आपको यही बताया जाएगा कि आपका फर्स्ट ईयर का मार्कशीट और सेकंड ईयर का और सर्टिफिकेट, ये प्रिंट सर्टिफिकेट करना है आपको, और यहाँ पे सेकंड ईयर का मार्कशीट और फर्स्ट ईयर का मार्कशीट, तीनों चीज़ आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएंगी या मिल जाएंगी। तो आपको एक एक करके पहले क्लिक करना है और एक एक करके डाउनलोड करना है। यहाँ पर जैसे मैंने प्रिंट सर्टिफिकेट पे क्लिक किया हूँ तो लोडिंग ले रहा है, थोड़ी देर बाद जैसे ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा इसके लिए। और जैसे ही लोडिंग कंप्लीट होता है तो यहाँ पे एक सर्टिफिकेट एनटीसी जिसको बोलते हो या एनसीबीटी के द्वारा जो सर्टिफिकेट डाउनलोड होती है वो डाउनलोड हो गई है। तो मैं इसको खो ओपन करके दिखा देता हूँ। ये होती है सर्टिफिकेट, यहाँ पे प्रमाण क्रमांक संख्या, सर्टिफिकेट नंबर दिखा रहा, बारकोड दिखा रहा है। और यहाँ पे आप लोगों को कंप्लीट चेक करना है कि अपना नाम सही है, फादर्स नेम सही है, डेट ऑफ बर्थ सही है, क्या मैं जिस आईटीआई से कॉलेज किया था उस आईटीआई का नाम आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो कंप्लीट जानकारी आप लोगों को यहाँ पे देखना है, कंप्लीट यहाँ पे आप लोगों को चेक कर लेना है फाइनली।
अपना सेशन चेक कर लेना है। सारा चीज़ आपको चेक करने के बाद नेक्स्ट जब आएंगे तो आप लोगों को फिर से मिलेगा मार्कशीट डाउनलोड करने के लिए। तो आप लोग यहाँ एक एक करके मार्कशीट के लिए क्लिक करेंगे। मैं अभी सेकेंड ईयर के मार्कशीट के लिए क्लिक किया हूँ, तो यहाँ पे लोडिंग ले रहा है। जैसे ही जैसे ओपन होगा तो मैं दिखा देता हूँ कि ये हमारी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट के मार्कशीट डाउनलोड हो गई है। और फाइनली ये मार्कशीट मैं ओपन करके भी दिखा देता हूँ आपको कि कैसे ओपन की जाती है, वो ओपन करने में कैसे दिखेगी आपको। तो ये देखिए, मैं ओपन कर देता हूँ थोड़ी सी। ये है, ये देखिए सेकेंड ईयर है, एनुअल एग्जाम का है। यहाँ पे कंप्लीट आपको trade theory, employability skill, work calculation, trade practical पूरा आपको डिटेल देखने को मिल जाएगा। टोटल है 700 मार्क्स का, जिसमें से 547 नंबर इस लड़के का आया है। यहाँ पे रिजल्ट का जो स्टेटस है पास दिखा रहा है। और यहाँ पे भी आपको चेक करना है कि हमारा नाम सही आ रहा है और हमारे मार्कशीट पे बारकोड है या नहीं है, ट्रेड का नाम है या नहीं है, ये सारी चीज़ जानकारी आपको चेक करने है। तो इसी तरह के मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है तो आप लोग सीख गए होंगे कैसे डाउनलोड करना है कैसे नहीं।